आज मैं आपको दही जमाने का सबसे आसान तरीका बताऊंगी। ये तरीका आपने यूट्यूब पे पहले कभी नहीं देखा होगा। तो मैंने ये दही छोटे से चाय वाले गिलास में जमाई है। आपके घर पे जब भी दूध बच जाता है शाम को, आप उससे दही जमा सकते हैं, या जब भी आपका दही खाने का दिल करे और घर में दूध हो तो आप इस तरीके से दही जमा सकते हैं। तो देखिए मैंने कितनी गाढ़ी मलाईदार दही जमाई है। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको दही जमाना बहुत ही आसान हो जाएगा और आप बार बार इसी तरीके से दही जमा के खाएंगे। तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? Aakriti ki rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए ऐसी गाढ़ी मलाईदार दही जमाना स्टार्ट करते हैं। तो दही जमाने के लिए मैंने यहाँ पर क्या-क्या लिया है, सबसे पहले मैं ये दिखा देती हूँ। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच दही ले लिया है और तीन छोटे-छोटे चाय पीने वाली गिलास ले ली है और दो कटोरी ले ली है और आधा लीटर दूध ले लिया है। दही जमाने के लिए आप जब भी दूध लें तो गाढ़ा दूध लें, या जो फुल क्रीम का दूध आता है पैकेट वाला वो लें। तो मैंने इस दूध को अच्छी तरह से गर्म करके बीस मिनट ठंडा होने के लिए रख दिया था। ये दूध हमें बहुत ज़्यादा गर्म नहीं चाहिए। तो इसको हम सारे गिलास में ऐड कर देंगे। तो देखिए मैंने दूध को सारे गिलास और कटोरे में ऐड कर दिया है। तो हम क्या करेंगे, जो दही लिया था हमने दो चम्मच, इसमें चार पाँच चम्मच पानी मिला देंगे और पानी मिलाने के बाद इसको अच्छी तरह से चम्मच से मिला लेंगे। अगर हम इस तरह से इसको मिला के डालेंगे दूध में तो अच्छी तरह से ये दही जो है पूरे दूध में भीनेगा और हमारा दही परफेक्ट जमेगा। तो इस तरह से आप ज़रूर करें। तो सारे गिलास और कटोरियों में हमें एक एक चम्मच दही ऐड कर देना है। तो हमारी कटोरी का दूध थोड़ा ज़्यादा है तो हम इसमें डेढ़ चम्मच दही ऐड करेंगे। तो दही ऐड करने के बाद हमें दूध को एक बार चेक कर लेना है कि दूध हमें शीत गर्म चाहिए, क्योंकि गर्मी है। अगर आप ठंडी के सीज़न में जमा रहे हैं दही तो दूध थोड़ा और ज़्यादा गर्म ले लें। इसके बाद मैं इसको ढक के पूरी रात रख रही हूँ जमने के लिए, क्योंकि ये रात का समय है और मेरे पास दूध बचा था तो मैं उसी से दही की रेसिपी शूट कर रही हूँ। अगर आपको जल्दी है तो आप इसे छः से सात घंटे रख दीजिए, इसके बाद ये दही जम जाएगी। तो ये देखिए सुबह हो चुकी है और मैं दही चेक कर रही हूँ। तो ये देखिए कितना परफेक्ट हमारी दही जम के तैयार हुई है और सारी ही दही हमारी जम के तैयार हुई है, कोई भी ऐसा नहीं है कि ना जमा हो। तो आप ये देख सकते हैं और कितनी thekedar और गाढ़ी दही हमारी जम के तैयार हुई है। देखिए हम चारों तरफ से इसको हिला के दिखा रहे हैं, कहीं से भी दही नहीं हिल रही है। और ये देखिए बहुत लोग दही जमाते हैं तो पानी निकल आता है, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं निकल के आया है और कितना परफेक्ट हमारी दही जमी है।
तो फ्रेंड्स, मैं इसे कट करके दिखा देती हूँ कि ये अंदर से कैसी जमी है। तो ये देखिए, ऊपर से गाढ़ी मलाई और अंदर से मलाईदार दही देखने में कितना अच्छा लग रहा है। तो आप अपने परिवार को इस तरह से सजाव दही एक बार ज़रूर बना के खिलाइएगा। आपके परिवार को ये दही बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी और पूरा परिवार आपकी तारीफ़ करेगा। तो ये रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो अगर मेरी ये दही जमाने का तरीका आपको अच्छा लगा हो और आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हम कोई भी वीडियो अपलोड करें तो वो सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नए रेसिपी के साथ।